दोस्तों, बिहार सरकार श्रम संसाधन विभाग द्वारा काफ़ी शानदार स्कॉलरशिप चलाई जा रही है। खासकर ये स्कॉलरशिप उन बच्चों के लिए चलाई जा रही है जो भी लेबर कार्ड धारक के बच्चे होंगे, उन तमाम छात्र छात्राओं को यहाँ पर दसवीं पास करने पर उन्हें जो राशि है वो अलग अलग नंबर वाले के लिए अलग अलग तय किए गए हैं और बारहवीं पास करने वाले बच्चों को भी इसका लाभ मिलेगा, लड़का लड़की दोनों को मिलेगा। तो इसके लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसके माध्यम से हम आपको बताएंगे कि अगर आप दसवीं या बारहवीं पास कर चुके हैं तो आप लोगों को इस स्कॉलरशिप के अंतर्गत कितना पैसा मिलेगा। और एक चीज आपके मन में डाउट होगा कि जो स्टूडेंट मेधा सॉफ्ट के पोर्टल से अपना स्कॉलरशिप प्राप्त किए हुए हैं उनको इसके अंतर्गत लाभ मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो बिल्कुल आपको इसका लाभ मिलेगा। दोनों अलग अलग स्कॉलरशिप है, आपको उसका भी लाभ मिलेगा और इसका भी लाभ मिलेगा। तो चलिए हम चलते हैं मोबाइल स्क्रीन पर, वहां पर आपको सारी जानकारी डिटेल्स में बताते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट रहेगा कि अगर अभी तक आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और इसी तरह की अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो दोस्तों चलिए बिना देरी किए आज के हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारे पास एक श्रम संसाधन विभाग का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, जिसके माध्यम से हम आपको सारी जानकारी बताएंगे। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो नोटिफिकेशन है वो श्रम संसाधन विभाग बिहार भवन एवं अन्य सन्निर्माण कर्मकार कल्याण बोर्ड द्वारा जारी किया गया है। और इस नोटिफिकेशन में बताया गया है योजना का जो नगद पुरस्कार है वो कितना दिया जाएगा। तो उसके बारे में यहाँ पर अब आप समझिए कि इस योजना के तहत कितना पुरस्कार आपको दिया जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि यहाँ पर बताया गया है, योजना का लाभ निबंधित निर्माण कामगारों के अधिकतम दो संतानों को प्रति वर्ष बिहार राज्य के अधीन किसी बोर्ड द्वारा संचालित दसवीं एवं बारहवीं की परीक्षा में 80 परसेंट या उससे अधिक अंक प्राप्त करने पर पच्चीस हजार रूपए की राशि दी जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पर अब आप लोगों को समझने की जरूरत है कि अगर आप किसी बोर्ड से दसवीं या बारहवीं का एग्जाम पास किए हुए हैं तो यहाँ पर जो है आपको 80 परसेंट या उससे अधिक नंबर लाने पर जो है पच्चीस हजार रुपये की राशि प्रत्येक वर्ष दिया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि 70 परसेंट से उनासी पॉइंट नाइन नाइन परसेंट अंक प्राप्त करने पर पंद्रह हजार तथा पचास परसेंट से उनहत्तर पॉइंट नाइन नाइन परसेंट अंक प्राप्त करने पर दस हजार का राशि दिया जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आप सीधा समझिए कि आप किसी बोर्ड से दसवीं या बारहवीं का एग्जाम पास किए हुए हैं और आपका जो मार्क्स है वो 80 परसेंट या उससे अधिक है तो पच्चीस हजार रुपये की राशि दिया जाएगा। और अगर आपका जो मार्क्स है वो दसवीं और बारहवीं के बोर्ड एग्जाम में सत्तर परसेंट या उससे अधिक है, उनासी पॉइंट नाइन नाइन परसेंट तक अगर आपका मार्क्स होगा तो यहाँ पर जो आपको पंद्रह हजार रुपये प्रति वर्ष दिया जाएगा। और उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि अगर आपका दसवीं और बारहवीं के एग्जाम में जो है पचास परसेंट या उससे अधिक जो है उनहत्तर पॉइंट नाइन नाइन परसेंट तक अगर आपका मार्क्स है तो यहाँ पर जो आपको दस हजार रुपये की राशि प्रत्येक वर्ष दी जाएगी। उसके बाद यहाँ पर बताया गया है कि इसका जो पात्रता है वो कौन हो सकते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप देखेंगे तो बताया गया है न्यूनतम एक वर्ष की सदस्यता पूर्ण होने पर अठारह से साठ वर्ष आयु वर्ग के वैसे निर्माण श्रमिक जिन्होंने पिछले एक वर्ष में कम से कम नब्बे दिनों तक निर्माण मजदूर के रूप में काम किया है, वैसे लोग जो है इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर आपके पेरेंट्स का या आपका खुद का अगर लेबर कार्ड है और यहाँ पर जो आप एक वर्ष में कम से कम नब्बे दिन जो है इसके अंतर्गत काम किए हुए हैं तो इसके लिए जो है आप एलिजिबल है, आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर बताया गया है निबंधन हेतु निर्माण श्रमिक पर क्लिक करें। यहाँ पर जो है वेबसाइट का नाम दिया गया है, इसी वेबसाइट से जो है आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये चीज आप कैसे पता करेंगे कि आपके पेरेंट्स का जो है लेबर कार्ड बना हुआ है या नहीं बना हुआ है। तो अगर आप लोग इस टॉपिक पर वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट करके बताइएगा, अगला वीडियो हम इस टॉपिक पर बना देंगे। और इसके लिए जो है आप कैसे ऑनलाइन अप्लाई करेंगे, जिसके लिए भी अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो इसके लिए भी हम एक वीडियो बना देंगे जिसमें हम आपको सारी जानकारी बताएंगे कि इसके लिए आपको किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन करना है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस यही एक छोटा सा जानकारी था कि बिहार सरकार श्रम संसाधन विभाग द्वारा एक बहुत ही बढ़िया स्कॉलरशिप निकल कर आ रही है, जिसके लिए अगर आप लोग एलिजिबल है तो अप्लाई कर सकते हैं। और कैसे आप लोगों को अप्लाई करना है, जिस टॉपिक पर अगर आप लोग कमेंट करते हैं तो हम नेक्स्ट वीडियो लाएंगे। तो फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। जय हिंद।